Hello everyone, welcome to Quant Study. मेरा नाम है संभव जैन एंड मैं आपको डाटा इंटरप्रिटेशन पढ़ा रहा हूँ फॉर JKBANK रिक्रूटमेंट। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं। ये हमारा INSTAGRAM, Facebook एंड TELEGRAM का हैंडल है। इनका डायरेक्ट लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये है हमारा लेक्चर टू और ये बेस्ड है पाई चार्ट के ऊपर। लेक्चर वन में मैंने आपको पाई चार्ट करवाया था परसेंटेज बेस्ड, और आज मैं आपको पाई चार्ट करवाऊंगा डिग्री बेस्ड। लेक्चर शुरू करने से पहले जो भी बच्चे अकाउंट असिस्टेंट की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक है। और ट्रिक ये है कि आप सब अब अपनी प्रिपरेशन को टेस्ट कर सकते हैं। ऑलिव बोर्ड ऐप पर मॉक्स आ चुके हैं जेके पंचायत के, तो आपने क्या करना है, आपने ऑलिव बोर्ड ऐप को डाउनलोड करना है और वहाँ पे टेस्ट देने हैं। चलो अब शुरू करते हैं आज का लेक्चर। डीआई को सॉल्व करने का सबसे पहला स्टेप है टू रीड इंस्ट्रक्शंस। यहाँ पे हमें इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं। The basic fuel expenditure of a country is dominated by four major uses: domestic, transport, industry and electricity. In 1992 the total amount of energy used was equal to 600 million ton of coal. अब यहाँ पे हमें लिखा गया क्वेश्चन में जो हमको दिया है कि एक कंट्री है जिधर का जो फ्यूल का खर्चा है ना वो चार चीज़ों पर हो रहा है, डोमेस्टिक पर, ट्रांसपोर्ट पर, इंडस्ट्री पर और इलेक्ट्रिसिटी पे, और जो इनमें से बच गया वो अदर में आ जाएगा। ठीक है, ये जो कंप्लीट पाई चार्ट दिया है इसकी टोटल जो वैल्यू है वो 600 के बराबर है, 600 के बराबर है। अब हम इन पे क्वेश्चंस करेंगे ताकि आपको बेटर एक्सप्लेन हो पाए कि यहाँ दिया क्या हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, the energy consumed for other purpose is approximately what percent of total energy consumed for other four major uses in 1992। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि अदर पर जो खर्चा हो रहा है वो कंट्री में बाकी चार के कितने प्रतिशत के बराबर है। हम जानते हैं अदर पर 20 डिग्री हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है। ठीक है, अब बाकी चार जो हैं that is domestic, transport, industry और इलेक्ट्रिसिटी, इनको अगर मैं टोटल करूंगा तो ये आएगा 340। ठीक है, अब हमें परसेंटेज कैसे निकालनी है, हम क्या करेंगे, 20 को 340 से डिवाइड करेंगे, लेकिन इसको परसेंटेज में अगर कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, इंटू कर देंगे 100। ठीक है, बहुत सिंपल है, कैलकुलेशन हम परफॉर्म करेंगे, आंसर आएगा 5.88। अब इस, इस क्वेश्चन में आपने सीखना क्या था कि हमें जो डिग्री दी हुई है, ठीक है, अपॉन जो डिग्री है उसको परसेंटेज में कैसे कन्वर्ट किया हमने। ठीक है, परसेंटेज में अगर हमने किसी भी चीज़ को कन्वर्ट करना है हमने उसे इंटू कर देना है बाय 100। क्वेश्चन नंबर 2 है, what is the difference between the energy use for domestic purpose and other purpose in the country. ठीक है, डोमेस्टिक पर्पस है 45% और अदर है हमारे पास 20%। इनके बीच का डिफरेंस हो गया 45 में से 20 निकाला तो 25 आ गया। ठीक है, अब क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास कि हमें इसकी वैल्यू बतानी है, वैल्यू नंबर्स में बताना है, डिग्री या परसेंटेज में नहीं बताना क्वेश्चन को, ठीक है। हम जानते हैं क्वेश्चन में हमें जो 360 डिग्री है वो 600 मिलियन के बराबर दिया हुआ है। अब आप बोलोगे 360 कहाँ पर है? देखो जब भी एक सर्कल होता है ना, कंप्लीट सर्कल जो है ना ये, ये 360 डिग्री बनाता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, 360 डिग्री किसके बराबर हुआ, 600 मिलियन के। तो एक डिग्री मेरे पास किस किसके बराबर हो गया, 600 अपॉन 360। इसी तरीके से अगर मेरे को इसे 25 डिग्री बनाना है तो मैं इंटू 25 कर दूंगा। तो ये स्टेप आपको समझ आया होगा कि ये कैसे बना, ठीक है। इसको कुछ नहीं किया, इसको सॉल्व कर दिया है तो ये आंसर आ गया 41.67। एक बार मैं फिर से एक्सप्लेन करता हूँ। जो पूरा एक पाई चार्ट होता है ना, पूरा एक सर्कल होता है, वो 360 डिग्री के बराबर होता है, ठीक है। और क्वेश्चन में हमें उसकी वैल्यू दी हुई है 600 के बराबर। तो अगर 360 600 के बराबर है तो एक हो जाएगा 600 डिवाइडेड बाय 360 के बराबर, यहाँ पर लिखा हुआ है। तो अगर एक बराबर है 600 बाय 360 के, तो 25 हो जाएगा, इंटू 25 कर दूंगा तो ये आंसर आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगर किसी को भी डाउट होगा तो फिर से नीचे लिखिएगा कमेंट में, मैं फिर से समझाऊंगा। क्वेश्चन नंबर थ्री भी क्वेश्चन नंबर टू की जैसा ही है, ये मैंने फिर से लिया है ताकि आप समझ पाएँ कि कैसे क्वेश्चन हो रहा है ये वाला, ठीक है। एक बार रीड करते हैं इसको। The difference between the fuel consumption of industry and transport in 1992 was equal to, ठीक है। अब यहाँ पर दिया है कि यहाँ पे हमें डिफरेंस पूछा है किसका, इंडस्ट्री और ट्रांसपोर्ट का। हम देख रहे हैं इंडस्ट्री दिया है 120, 110 के बराबर, ठीक है, और ट्रांसपोर्ट दिया है 80 के बराबर। इनके बीच का अगर मैं डिफरेंस करूँगा क्या आएगा, 30, ठीक है, 30 आ जाएगा। अब मैंने आपको पीछे बताया था ये पूरा जो सर्कल होता है ये 360 डिग्री के बराबर होता है। 360 डिग्री की वैल्यू क्वेश्चन में 600 दी हुई है। अगर 360 600 के बराबर है, ठीक है, तो एक हो जाएगा किसके बराबर, 600 अपॉन 360 के बराबर, ठीक है। अगर एक जो है वो 600 अपॉन 360 के बराबर है तो 30 हो जाएगा, इसको 30 को मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, 600 अपॉन 360 इंटू थर्टी, और यह आंसर आ जाएगा 50 मिलियन, ठीक है। अब आपको नीचे क्या करना है, नीचे कमेंट बॉक्स में मेरे को बताना है कि अगर यही हम इलेक्ट्रिसिटी और ट्रांसपोर्ट का डिफरेंस ढूंढेंगे, ठीक है, तो उसका आंसर क्या होगा। इलेक्ट्रिसिटी हमें दी है 105 और ट्रांसपोर्ट दी है 80, ठीक है। मैं कमेंट बॉक्स में हर एक के आंसर चेक करता हूँ, तो जो भी वीडियो देख रहे हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर करेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Question number fourth, if the energy required of electricity in 1992 was 350 million ton, the amount of additional primary energy would be. Question में हमें साफ साफ मेंशन किया गया है कि अगर जो इलेक्ट्रिसिटी है वो 350 के बराबर है तो जो टोटल प्राइमरी एनर्जी निकलेगी हमारी उसमें एडिशनल कितनी होगी। ठीक है, हम जानते हैं कि 105 जो है वो किसके बराबर दे दिया, 350 के, और जो पूरा सर्कल होता है वो किसके बराबर होता है, 360 के बराबर। अगर मेरे पास 105 जो है वो 350 के बराबर है तो जो पूरा सर्कल है 360 वो किसके बराबर होगा। ठीक है, वैसे ही जैसे पूरा पीछे क्वेश्चन किए थे, अगर 105 जो है वो 350 के बराबर है, यानी कि जो एक डिग्री होगा वो हो जाएगा किसके बराबर, 350 अपॉन 105 के बराबर। अब अगर एक डिग्री मेरे पास 350 अपॉन 105 के बराबर है तो 360 डिग्री किसके बराबर होगा, हम मल्टीप्लाई कर देंगे 360 को, वो टोटल आ जाएगा 1200 टन। ठीक है, अब क्वेश्चन में हमें 600 तो पहले ही दिया हुआ था कि ये कोयले की एनर्जी है, तो मैं 1200 में से 600 निकाल दूंगा तो जो 600 आएगा वो मेरा क्या होगा, वो मेरी एडिशनल एनर्जी होगी। ठीक है, एडिशनल एनर्जी। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ दिया है हमारे पास, if instead of coal oil has been used in industry purpose. ठीक है, इंडस्ट्री पर्पस यानी कि 110 डिग्री की बात कर रहा है। ठीक है, and if 1% of coal is equal to three three by fourth ton of oil, जो एक टन है कोयले का वो 0.75 टन ऑफ ऑयल के बराबर है। थ्री बाई फोर्थ कितना हो गया, 0.75। ठीक है, अगर वन जो है वो 0.75 के बराबर है तो जो हमें 600 दिया हुआ है क्वेश्चन में वो किसके बराबर हो जाएगा, इंटू कर दूंगा 600 से तो 450 मिलियन आ गया। अब एंड में क्वेश्चन में पूछ रहा है कि कितना ऑयल चाहिए हमें इंडस्ट्री पर्पस के लिए, तो इंडस्ट्री हमारे पास क्या वैल्यू दी है, 110 डिग्री डिग्री दी है, इसका मतलब क्या, पाई चार्ट की बात हो रही है, और पाई चार्ट की टोटल डिग्री क्या होती है, 360 के बराबर। तो मैं क्या करूँगा, 110 को डिवाइड करूँगा 360 से और इंटू कर दूंगा जो ऑयल की वैल्यू है हमारे पास 450 के, आंसर आएगा 137.5। ठीक है, क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, कोई भी डाउट है आपको आप नीचे कमेंट करिएगा। तो इस वीडियो से इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। एंड इस वीडियो में मैंने एक क्वेश्चन पूछा है, उसका आंसर मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में चाहिए। एंड हम और भी कोर्सेज जो लेकर आए हैं और भी टीचर्स जो पढ़ा रहे हैं, आप उन सबके कोर्सेज को फॉलो करें एंड अच्छे से नोट्स बनाइएगा, आपकी जॉब ज़रूर लगेगी। Thank you and God bless you all.